पत्ना की सरको पर जब बिहार के पुर्मुख्य मंत्री लालू पृसाद यादो कभी निकलते थे तो जरूर ही वो पान खाते थे अब उनके बेटेवा बिहार के उख मुख्य मंत्री तेजस्वी यादो भी अब बिता के रंग में रंगते नजर आ रहे हैं तेजस्वी आदो भी कई बार पटना के सरकों पर पान खाते नजर आ चुके हैं आज एक बार फिर से तेजस्वी आदो जब बीदुपूर के लिए रवाना हो रहे थे इस बीच पटना के राजधानी पान भंडार पर वो पान खाते नजर आएं तस्वीर हम आपको दिखा भी रहे हैं जो तस्वीर आप देख रहे हैं तस्वीर पटना की है और इन तस्वीरों को देखर आपको लालू परसाद यादो की भी वो तस्वीर यादा रही होगी लालू परसाद यादो भी पान के बेहद ही सौखिन कह जाते थे लेकिन अब तेजस्वी आदो भी अपने पिता एकदम लालू प्रिसाद यादो के रंग में रंगने लगे हैं आप तस्विरों में देख सकते हैं हाल के दिनों में चोरसिया समाज के उत्थान के लिए तेजस्वी आदो ने कई बड़ी एनाउस्मेंट की है और इस बीच अपने विधान सवाज्चेतर बीदुपूर में सेंटर आफ एक्सिलेंस खोलने की दुरदर्सी योजना जो है उन्होंने बनाई है लेकिन इन सब के बीच आज पटना में तेजस्वी आदो पान खाते नजर आए तस्विर आपको दिखा रहे हैं लाजमी है जालू यादो कभी पटना में जब बतौर मुख्य मंत्री रहे या फिर वो आरजेडी चिफ्ट के पदपड़ी रहे है अब भी वो पटना में निकलते थे तो जरूर एक बार पान खाते नजर आते थे और तेजस्वी आदो भी आज पटना में पान खाते नजर आ रहे थे इदर देखनी जएगा तेजस्वी जी इदर देखनी इदर देखनी तेजस्वी जी इच्छि गया हाँ म कुझे तो इचर्ड वाहाँ तो कार्by या पहले दीना जान सरह और मुझे आजजा कि जब भी आते तो पान खाते थे आज आप भी आए तो पान खाने हैं तो पुराना है ना राधानी पान चौरस्टिया जी का और चौरस्टिया समाथ के लिए तो हम लोग सेंटर ऑफ एक्सिलेंस ना रहें विदुपूर में जो पहने कभी नहीं हुआ किस्त्री विभाग दें किया है कि चौरस्टिया समाज के लिए सेंटर ऑफ एक्सिलेंस कि स्थापना की जाए तो लोगों के आपने है कि भाई प्यार महबद करते हैं कि यह